Aam Aadmi Party की सरकार ने सब भ्रष्टाचारियों को दे रखी है कि आकाश से पाताल तक जहां जो लूट मचानी है वो लूट मचा लो। दिल्ली की जनता को लगातार जो है धोखा दिया जा रहा है और सब लोग यही कह रहे हैं, हे ईश्वर, हे अल्लाह, फिर एक नया भारत घोटाला जो है भारतीय जनता पार्टी ने Aam Aadmi Party का पकड़ा है। शीला दीक्षित जी की जब सरकार थी तो ये टैंकर माफिया टैंकर माफिया बताकर ही सरकार में आए थे। Aam Aadmi Party की सरकार ने सब भ्रष्टाचारियों को दे रखी है कि आकाश से पाताल तक जहां जो लूट मचानी है वो लूट मचा लो। और वो नतीजा सामने आया है कि दिल्ली की जनता को लगातार जो है धोखा दिया जा रहा है और सब लोग यही कह रहे हैं, हे ईश्वर, हे अल्लाह, फिर एक नया भारत घोटाला जो है भारतीय जनता पार्टी ने Aam Aadmi Party का पकड़ा है। और इस घोटाले में इस बार Jal Board की डिटेल सामने आई है। आप सब जानते हैं कि इतने लंबे समय से जब Jal Board को देखभाल की जा रही थी, देखा जा रहा था, उपभोक्ताओं की संख्या बढ़ गई, आ, मीटर्स बढ़ गए और खपत बढ़ गई, लेकिन जो कमाई है वो कम हो गई और जो पहले उनके एफडीआर वगैरह रखे थे वो भी गायब हो गए। तो पैसा गया कहाँ? तो इस तरीके की तमाम चीज़ें हैं, मैं कुछ चीज़ें आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो आ, आप सबको याद होगा कि शीला दीक्षित जी की जब सरकार थी तो ये टैंकर माफिया टैंकर माफिया बताकर ही सरकार में आए थे और हम सबको याद है वो टैंकर माफिया, और वो टैंकर माफिया आज भी काम कर रहा है, क्योंकि हर गली में जहां पर इन्होंने पानी की पाइप नहीं बिछाई है वहां पर टैंकर दस हजार रुपया लेता है गली से, टैंकर से पानी लाने का। और ऐसी तमाम गलियां अपने क्षेत्र की अगर मैं गिनवाऊं तो पटेल नगर भरा हुआ है, अन्य क्षेत्र बढ़े हुए हैं, और जहां पर लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं है, पर पैसा गली में इकट्ठा करके टैंकर माफिया को दिया जाता है। इसी तरीके से एक हजार एक सौ सड़सठ करोड़ रुपया जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट डीजेबी का और जो कंसिलिएशन स्टेटमेंट बैंक्स का है, उनके बीच में जो अंतर है वो एक हजार एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए का है। सोचिए, एक हजार एक सौ सड़सठ करोड़। और इसी तरीके से जो मैंने पहले आपको बताया कि एक सौ सात करोड़ रुपए की जो एंट्री है उसको एंट्री एडजस्टमेंट, साधारण भाषा में हम बट्टा खाता कहते हैं कि बट्टे खाते में डाल दो, कि जिसका कुछ हिसाब किताब नहीं मिल रहा उसको बट्टे खाते में डाल दो। अब ये ना तो सौ रुपए, ना ये पचास रुपए, ना ये पांच सौ रुपए, ना ये पांच हजार रुपए, दस हजार रुपए, बल्कि एक सौ सात करोड़ रुपए हैं जो बट्टे खाते में डाले हुए वो एक सौ सात करोड़ रुपए। और बैंक के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट और Jal Board का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसमें एक हजार एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए का फर्क है। इसी प्रकार से भिन्न भिन्न बैंक अकाउंट्स में कहीं पर बैंक खातों में क्रेडिट दिखाया गया और जो आ, आ, अलग आ, खातों में कुछ दिखाया गया, इन्होंने दिखाया कि हमने बैंक में डिपॉजिट किया, बैंक के खातों में वो है नहीं, वो पैसे टैली नहीं हो रहे। तो ऐसा तमाम जगह पे किसी अकाउंट में पांच करोड़, किसी में सात करोड़, कहीं पे तीन सौ करोड़, कहीं पे सौ करोड़, इस तरीके की पचास हजार गलतियां इनके अकाउंट्स में सामने आ रही हैं। और तीन हजार सात सौ तिरपन करोड़ रुपए का ये Delhi Jal Board का स्कैम है, अलग-अलग हेड्स के तहत। मतलब कहीं एडजस्टमेंट, कहीं रीएडजस्टमेंट, कहीं फाइनेंशियल अकाउंटिंग की गड़बड़, कहीं टर्म डिपॉजिट की गड़बड़, कहीं एफडी नहीं मिल रही, ऐसा करके तो तीन हजार सात सौ तिरपन करोड़ रुपया जो है वो मिसिंग है। असलियत में देखा जाए तो जो काम इन्होंने अंडरटेक किया दो हजार अठारह उन्नीस और बाईस तेईस के बीच में, उसकी सब डिटेल्स मिसिंग है। दूसरी वो मतलब छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरा कि जो खाते हैं 2017 से 18 के बाद से लेकर अभी तक इन्होंने वो खाते ही बनाए नहीं, ठीक से काम नहीं किया और ले देकर वापस वही कि Haay Tauba Haay Allah, Kejriwal ने किया एक naya ghotala.